चलिए आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पर डिस्कशन करने वाले हैं। सुप्रीम कोर्ट का एक निर्णय आया। ये जनवरी के पहले दो हफ्ते बहुत इंपॉर्टेंट हैं सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को लेकर के। क्यों? देखिए, एक चीज़ आप याद रखिएगा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रोविज़न है। क्या प्रोविज़न है वो? डिफरेंट कंट्रीज़ में डिफरेंट तरह से कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करने की, समझने की एक प्लेटफॉर्म होता है। अगर आप अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे तो वहाँ पर एक चीज़ फॉलो होती है कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करते हुए, और वो है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। लेकिन अगर आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को समझने की बात करें तो यहाँ पर फॉलो होता है concept procedure established by law.
Yes.
दोनों चीज़ों में अंतर क्या है? American system of due process of law और Indian system of procedure established by law. विधि द्वारा स्थापित जितने भी नियम और प्रक्रियाएं हैं भारतीय संविधान के तहत उनकी पालना होती है। पहले इसको समझना पड़ेगा, फिर सुप्रीम कोर्ट का निर्णय समझ आएगा। देखिए, आपकी कंट्री में एक सरकार होती है जिसे हम कहते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, जिसको आप कहते हैं एग्जीक्यूटिव।
Executive. Yes.
आप, हम पार्लियामेंट का ही उदाहरण लेके चलेंगे। आप आम चुनाव में वोट डालते हैं, जिस भी किसी पार्टी को मेजॉरिटी सीट्स आती हैं लोकसभा में, राष्ट्रपति उस पार्टी को न्योता देते हैं कि भाई आप सरकार बना लीजिए, और फिर वो लोग सरकार बना लेते हैं। अगर तो अकेले मेजॉरिटी में आ गए तो ठीक है, वरना अपने सहयोगियों को लेके, कोलिशंस को लेके सरकार बनाते हैं। अब अगर इनके पास 272 सीटों का आंकड़ा आ गया, जो कि मेजॉरिटी बनता है, इनकी सरकार बनेगी। और सरकार मतलब यहाँ पर क्या है कि जीतने वाली पार्टी के सभी एमपी सरकार का हिस्सा नहीं होंगे। जीतने वाली पार्टी से जितनी भी टोटल स्ट्रेंथ है लोकसभा की, उसका 15% तक, उसका 15% तक आप लोगों को मिनिस्टर बना सकते हो।
Yes. Yes, sir.
अब ये आप पे निर्भर करता है कि आप अपने जीते हुई पार्टी और अपने सहयोगियों में से ही लोगों को मंत्री बनाना चाहते हैं या आप किसी और को भी बना सकते हैं। ये मैं वैसे बता रहा हूँ कि अगर मान लीजिए प्रधानमंत्री के पास ये शक्ति है कि वो किसे मंत्री बनाना चाहते हैं, मंत्री पद पे अपॉइंटमेंट जो है वो राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन उन्हें रिकमेंडेशन प्राइम मिनिस्टर करेंगे।
Prime Minister.
तो प्राइम मिनिस्टर या तो उस पर्सन को अपनी पार्टी से ही बताए कि मैं अपनी पार्टी के पर्सन को मंत्री बनाना चाहता हूँ, अपनी पार्टी से मतलब कि वो एमपी है ऑलरेडी, मेंबर पार्लियामेंट है। अब यहाँ पे मैंने बोला कि मेंबर पार्लियामेंट है तो मतलब वो लोकसभा राज्यसभा दोनों में से किसी का भी मेंबर हो सकता है, तो भी वो मंत्री बन सकता है।
Yes, sir.
देखिए, सरकार उसकी बनेगी जिसके पास लोकसभा में मेजॉरिटी है, इस बात को समझना। लेकिन मंत्री लोकसभा, राज्यसभा में से कोई भी एमपी बन सकता है।
Yes sir.
ये बात समझ में आई?
Yes sir.
वो प्रधानमंत्री डिसाइड करते हैं।
Yes sir.
तो लोकसभा या तो अपनी पार्टी से किसी को कह दिया जो पार्टी का मेंबर में एमपी भी है, या तो अपनी सहयोगी पार्टी से किसी को कह दिया एमपी बनाना है, सॉरी मिनिस्टर बनाना है, या फिर कोई पार्टी का मेंबर भी नहीं है, एमपी नहीं है, फिर भी आपने कह दिया कि बनाना है। मुद्दे की बात यह है कि देश में प्रावधान ये है कि अगर आपने चुनाव नहीं भी लड़े हैं, आपने कोई इलेक्शन फेस नहीं किया, तो भी आप मिनिस्टर अपॉइंट हो सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि छः महीने के अंदर अंदर आपको लोकसभा या राज्यसभा में से कोई एक हाउस में चुन करके आना होगा।
Yes.
ये बात समझ में आई?
Yes sir.
तो मतलब ये है कि ये प्राइम मिनिस्टर डिसाइड करें कि या तो जो उनकी पार्टी के एमपी जीत करके आए हैं वो उन्हें मिनिस्टर बनाना चाहते हैं, या अपनी कोalition पार्टी के लोगों में से जो जीत के आए हैं एमपी उनको मिनिस्टर बनाना चाहते हैं, या ऑपोजिशन में से भी अगर कोई उन्हें लगता है, क्योंकि नेहरू के समय में ये ट्रेंड फॉलो हो चुका है, Opposition में से भी उन्हें कोई लगता है कि ये पर्सन को मुझे मिनिस्टर बनाना है तो वो बना सकते हैं।
Yes sir.
और वो मतलब वो अगर एमपी है लोकसभा राज्यसभा का, और अगर ये सारी कंडीशन छोड़ दो तो भारत भर में किसी को भी वो चाहे, अगर वो एमपी की एलिजिबिलिटीज़ को पूरा कर रहा है तो वो उस पर्सन को मिनिस्टर बना सकते हैं। शर्त यह है कि उसे छः महीने के अंदर अंदर चुनाव जीतने हैं और लोकसभा या राज्यसभा में चुन के आना है।
Hmm.
ये बात समझ में आ गई?
Yes sir.
लेकिन इस प्रक्रिया का पालन करते हुए प्रधानमंत्री अपने पूरी की पूरी मंत्री परिषद को, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को उतना ही बना सकते हैं जितनी लोकसभा की स्ट्रेंथ का पंद्रह परसेंट तक। तो आप लगभग देखेंगे कि मंत्री परिषद में सत्तर पचहत्तर के अराउंड ही आपको मंत्रीगण नजर आते हैं, मिनिस्टर, कैबिनेट मिनिस्टर, फिर मिनिस्टर ऑफ स्टेट और deputy minister. Council of minister में ये तीनों होते हैं, cabinet minister, minister of state MOS और डिप्टी मिनिस्टर।
Yes.
जो कैबिनेट होती है उसमें मेजॉरली कैबिनेट मिनिस्टर्स ही होते हैं।
Yes.
तो काउंसिल से निकलती एक और बॉडी, वो होती है कैबिनेट। ये बात आप समझना। अब ये जो सरकार हम जिसकी बात कर रहे हैं, ये जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, ये सारे सिस्टम के तहत हमने यहाँ पर ये सिस्टम क्यों उठाया मैंने आपके सामने। मान लीजिए कि सरकार ने कोई पॉलिसी बनाई है, या तो ये कैबिनेट के डिसीजन से बन गई, एग्जीक्यूटिव डिसीजन से बन गई, इसके लिए लॉ पास कराने की ज़रूरत नहीं है पार्लियामेंट में, क्योंकि लॉ तो पहले से ही बना हुआ है, उसके से तल्लख रखते कोई प्रावधान बनाने थे, कोई नियम बनाने थे, वो बना दिए। या फिर कोई कानून बनाया है संसद के अंदर। ये जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है या जो भी लेजिस्लेटिव एक्ट है, या तो संसद से कोई कानून बन करके आया है या फिर सरकार ने अपने दम पर ही कोई ऑर्डर इशू कर दिया है एग्जीक्यूटिव, ये ये जो दो चीज़ें आपने बनाई हैं, ये पूरी विधि का पालन करके बननी चाहिए। पूरी विधि का पालन करके बननी चाहिए। विधि का पालन करने का मतलब अगर सरकार ने कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर दे दिया है, कोई रेजोल्यूशन पास किया है अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के लेवल पे, तो वो पीछे ना पीछे कहीं ना कहीं कानून से ही आना चाहिए और कानून होना चाहिए संसद का, या फिर संविधान की कोई ना कोई मैंडेट होनी चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन की कोई मैंडेट होनी चाहिए, जो कॉन्स्टिट्यूशन उन्हें कह रहा है कि ये करिए आप। और अगर आपने कोई लेजिस्लेटिव के अंदर कोई कानून बनाया है तो वो प्रॉपर प्रोसेस फॉलो करे कि जितनी भी तरीके बताए गए हैं संविधान के अंदर कानून पार होने के, चाहे वो सिंपल मेजॉरिटी है, चाहे वो स्पेशल मेजॉरिटी से पास हुआ है, चाहे वो अगर अमेंडमेंट है तो उस अमेंडमेंट में देखना है कि स्पेशल मेजॉरिटी के साथ साथ देश के आधे राज्यों को साथ लेने की बात है या नहीं है। फिर लोकसभा में पास हो गया तो उसके बाद राज्यसभा में, फिर राज्यसभा के बाद राष्ट्रपति के साइन, फिर वो कानून बनेगा। ये हो गया पूरा प्रोसीजर। तो अगर कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर और अगर कोई संसद का कानून पूरे प्रोसीजर को फॉलो करके बना है, ठीक है, मतलब ये सारा का सारी प्रक्रिया की पालना करके बन करके वो आपके सामने आया है, तो वो जो लॉ है वो प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ के प्रक्रिया के तहत ही आपके सामने नियम आ रहे हैं। मतलब वो जो प्रोसीजर आपके सामने आया है, that procedure is somewhere established by the law. कानून विधि की प्रक्रिया के तहत ही वो सारा का सारा प्रोसीजर आपके सामने रखा गया है, गैर कानूनी तक के तरीके से वो प्रोसीजर सामने नहीं रखा गया है। लेकिन अब इसमें एक चीज़ है कि मेजॉरिटी गवर्नमेंट है मान लीजिए, तो लोकसभा में तो पास करा ही लेंगे, बड़ा इजी है, अगर थोड़े बहुत नंबरों का फ़र्क भी है फिर भी राज्यसभा में पास हो जाएगा। और राष्ट्रपति तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से ही काम करते हैं, तो मेजॉरली वो सैंक्शन दे ही देते हैं, कर देते हैं, असेंट अपना दे देते हैं, पास हो जाता है कानून और फिर वो देश भर में लागू हो जाता है। ऐसे में एक समय जब आया तो तब ये महसूस किया गया कि भाई ये जो प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ के तहत काम चल रहा है देश भर में, इससे दो चीज़ें ख़राब हो रही हैं। पहली बात, हमें कॉन्स्टिट्यूशन पे उतना फोकस वर्ड टू वर्ड नहीं करना, हमें कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म पे फोकस करना है। संविधान नहीं, संविधानवाद बड़ी बात है। और संविधानवाद क्या कहता है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या चीज़ है, ये जब अभी मैं आने वाले दिनों में प्रियम्बल पे लेक्चर रखूँगा ना, प्रस्तावना पे, तो समझ आएगा। कॉन्स्टिट्यूशन एक डॉक्यूमेंट है। अगर उस डॉक्यूमेंट को, उस लॉ डॉक्यूमेंट से मैं उसका पहला हिस्सा यानी कि वो प्रियम्बल अलग कर दूं, तो वो जो कॉन्स्टिट्यूशन नाम का डॉक्यूमेंट है ना, वो अपना सारा इम्पैक्ट और रेलेवेंस लूज़ कर जाएगा। क्यों? क्योंकि पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के हर आर्टिकल को जब भी आपको खोल करके पढ़ना है, समझना है, तो वो एक शरीर की तरह है।
शरीर निर्जीव होगा अगर आत्मा नहीं होगी। तो हर आर्टिकल पढ़ते हुए, हर चीज़ को पढ़ते हुए और उसमें आत्मा डालनी है, आत्मा प्रस्तावना है। Preamble is the soul of the constitution. और प्रियम्बल कहता है justice, social, economic, political. Preamble कहता है लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी। प्रियम्बल बात करता है सेकुलरिज्म की, सोशलिज्म की, हर चीज़ की। तो प्रियम्बल एक तरह का वो वाला ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था उस समय की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने। और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो जवाहरलाल नेहरू ने बनाया था वो कुछ भी नहीं है, वो क्या है, वो एक एक्सप्रेशन है चलते आ रहे लंबे स्वतंत्रता संग्राम का। वो स्वतंत्रता संग्राम के पीछे जो भावना थी वो कुछ भी नहीं है, वो लंबे समय से भारतीय सभ्यता, संस्कृतियाँ, भक्ति, सूफी मूवमेंट के दौरान चलते आ रहे सभी वर्गों को साथ लेकर के चलने की बात है। तो मतलब हमारे देश के संविधान में जुड़ी वो प्रस्तावना उसकी आत्मा है। अगर कोई आर्टिकल रीड करते हुए और उस प्रस्तावना की भावना को छोड़ के आर्टिकल पढ़ेंगे तो वो एक निर्जीव शरीर जैसा लगेगा, जैसे कि कोई डॉक्यूमेंटेड वर्ड्स हों केवल। लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो ऑर्गेनिक है, वो तो जीवंत दस्तावेज है, वो तो कभी निर्जीव तो रहा ही नहीं। तो उसमें और उसे ऑर्गेनिक कौन सी चीज़ बनाती है, उसमें आत्मा आती है तब बनती है वो चीज़ ऑर्गेनिक। ऐसे में समय समय पर अब आप कहेंगे कि संविधानविदों ने उस समय में प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ की धारणा रखी संविधान में, इवन आर्टिकल 20, इवन आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 जीवन का अधिकार में भी प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ का पालना है कि मतलब राइट टू लाइफ जो है ना आपका, वो नहीं ले सकता कोई except procedure established by law.
Yes.
अगर प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ की प्रक्रिया से ले रहा है कोई तो ले सकता है, मतलब कोर्ट्स ले लेती है ना, आपका जीवन ले तो लिया जाता है।
Yes. Yes sir.
अभी मिलने वाली है ना निर्भया कांड में सजाए मौत, तो आर्टिकल 21 तो वहां पे भंग हो गया भैया, लेकिन वो कह रहा है except procedure established by law, right to life फिर ले सकते हो।
Yes sir. Yes.
अब ये संविधानविदों ने उस समय देखा कि संविधान से संविधानवाद जन्म लेने में समय लगेगा, देश पहले लोकतंत्र में मैच्योर हो जाए, पहले ग्रो कर जाए, लोगों को अपने राइट्स के साथ साथ अपनी ड्यूटीज़ की भी इंपॉर्टेंस समझ में आ जाए भैया कि एक देश हमारा ही है और ये तभी चलेगा जब हमारे अधिकारों के साथ साथ हमें अपनी जिम्मेदारियों को भी पता होगा।
Yes.
कर्तव्य, जिस भी किसी राष्ट्र में जो भी कोई सरकार और समाज पावर विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी का कंसेप्ट फॉलो करेगा उसका नष्ट होना तय है। और संविधान में Fundamental Rights वो शक्तियां हैं जो आपको मिली हुई हैं जिसे आप विदाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, और वो है आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज़। तो आप अपनी फंडामेंटल ड्यूटीज़ की पालना करें और फंडामेंटल राइट को एग्जीक्यूट करें। ठीक इसी तरह से संविधान बड़े पैमाने पर देश की सत्ताओं पे, सरकारों पे भी बहुत सी जिम्मेदारियाँ डालता है। वो यही है कि उसे संवैधानिक दायरे में ही रह के काम करना है। मतलब जो लॉ है उसकी पालना करते हुए आगे बढ़ना है, अपनी इच्छा से आगे नहीं बढ़ना। और उस पर कई अंकुश लगे हैं, जैसे हाई कोर्ट और supreme court constitutional validity check करता है किसी भी पर्टिकुलर कानून की और देखता है कि इसमें इनवैलिड तत्व कितने हैं। जुडिशियल रिव्यू की प्रक्रिया है, जन आंदोलन की प्रक्रिया है, देश को एक तरह का अभिव्यक्ति की आज़ादी है, डिसेंट है, सब कुछ है। तो सरकारों पे भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पावर तभी एग्जीक्यूट होती है। आई बात समझ में?
Yes sir.
और directive principle of state policies, राज्य के नीति निदेशक तत्व जो राज्य को यानी कि स्टेट को, जो रूलर्स हैं, जो गवर्नमेंट्स हैं, उनको जिम्मेदारियाँ दे रहे हैं कि आपको किस दिशा में, किस क्षेत्र में देश को आगे लेके बढ़ना है। और इलेक्शन मैनिफेस्टो लगभग लगभग उन्हीं directive principle of state policies के अराउंड बनते हैं। लेकिन संविधानविद ये जानते थे कि अभी समय लगेगा देश को पॉलिटिकली मैच्योर होने में, देश डेमोक्रेसी को अंडरस्टैंड करेगा, ग्रोथ होने में बहुत समय लगेगा। तब जब ये समझेगा तो ये महत्व समझ जाएगा कि हमारा प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ जो बनाया है हमने, उसके आगे हमने एक प्रियम्बल भी लगाया है जिसको हमने सोल बताया है, तो फिर वो ऑटोमेटिकली ट्रांसफॉर्म होगा प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ से ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ की तरफ, जिसके लिए लगातार सुप्रीम कोर्ट के कई निर्णय आते रहे हैं और ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ का तत्व संविधान में जुड़ता गया। इसमें सबसे पहली जो बड़ी शुरुआत हुई वो मेनका गांधी के केस में हुई, जब एयरपोर्ट में उनकी चेकिंग के लिए उन्हें अवरुद्ध किया गया, रोका गया। तब ये ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ का कंसेप्ट आया कि भाई प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ की पालना हो जाना केवल कि जो भी कानून नियम विधि द्वारा स्थापित है, अगर वो विधि द्वारा विधिवत तरीके से ही स्थापित है तो क्या ये पूर्ण है, क्या ये नागरिकों को एनक्रोच नहीं कर सकता? तो तब ये देखा गया कि जो भी प्रोसीजर लॉ के द्वारा एस्टेब्लिश किए गए हैं, ये देखना जरूरी है कि वो प्रोसीजर कितने जस्ट है, कितने फेयर हैं, कितने रीजनेबल हैं। ये जस्ट, फेयर और रीजनेबल की कहानी ही लॉ को ड्यू प्रोसेस बना देती है। फिर ये हो जाता है ड्यू प्रोसेस, ये आज इस्तेमाल होने वाली चीज़ है। ठीक है जी। उसके बाद ये चलता रहा और आज सुप्रीम कोर्ट के 11 तारीख को दो बड़े ही ज़बरदस्त लैंडमार्क जजमेंट्स आए हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन को और ज़्यादा ड्यू प्रोसेस की तरफ ले जा रहे हैं। एक इंटरनेट Fundamental Right का हिस्सा है, कश्मीर पे आया, जिस पे मेरी अभी अगला लेक्चर बनेगा, और दूसरा ये जो ज़मीन के मामले में उन्होंने अपना वर्डिक्ट दिया है, ये, ये दोनों कॉन्स्टिट्यूशन को ड्यू प्रोसेस की तरफ लेकर के जा रहे हैं। आपको क्वेश्चन ये पक्का आएगा कि ड्यू प्रोसेस की दिशा में किस तरह के लैंडमार्क्स और ये लैंडमार्क क्या ड्यू प्रोसेस की डायरेक्शन में है, प्रीलिम्स के भी क्वेश्चन बनेंगे, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ऐसे में आज हम संविधान के हर आर्टिकल को जस्ट, फेयर और रीजनेबल बनाना चाहते हैं, तब जाकर के संविधान संविधानवाद में बदलेगा, क्योंकि संविधानवाद जो है वो बहुत वाइड है, वो बहुत बड़ा है, बहुत आगे तक जाता है।
ताकि संविधान में लिखे शब्दों के महत्व को समझा जाए, उसकी इंटरप्रिटेशन को सही समय में, सही खंड में, लोगों में जांचा जाए, परखा जाए, देखा जाए कि ये रेलेवेंट है कि नहीं है। अब यही संविधानवाद है। आई बात समझ में? इस बात को आप ध्यान रखिए। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट के सामने एक मामला आया और मामले में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय क्या आता है। एक महिला है विद्या देवी, हिमाचल प्रदेश की रहने वाली हैं। 1967 में हिमाचल सरकार के द्वारा उनकी ज़मीन ले ली गई। कहीं पर लिखा है चार एकड़ है, कहीं पर लिखा है 3.34 एकड़ है। ज़मीन ले ली गई सड़क बनाने के लिए और उनको कोई मुआवजा नहीं दिया, उनको पता भी नहीं था कि ज़मीन ले ली गई है और ज़मीन पे मेरा कोई अधिकार बनता भी है। वो चलता रहा मामला। 2004 में उन्हीं के पड़ोसियों के साथ भी यही चीज़ की गई। उनके पड़ोसियों ने अपना अधिकार हाई कोर्ट से लेने की कवायद शुरू की और उनको उनके अधिकार के तहत कंपनसेशन मिला। ऐसे में विद्या देवी ने भी अपनी पुत्री के साथ मिलकर के 2010 में हाई कोर्ट का दरवाज़ा खड़खड़ाया और हाई कोर्ट ने 2010 में उनसे ये कह दिया कि भाई आप सिविल सूट फाइल कर लीजिए सिविल प्रोसीजर कोड के तहत, दीवानी का मामला बनता है आपका, कर दीजिए। लेकिन विद्या देवी यहाँ नहीं रुकी। विद्या देवी उस समय में सत्तर साल की, 2010 में, आज अस्सी साल की है। विद्या देवी ने सीधा सुप्रीम कोर्ट केस फाइल किया और सुप्रीम कोर्ट का अब जजमेंट ये आया है, उसमें उन्होंने कहा है कि एक करोड़ रुपया हिमाचल सरकार कंपनसेशन दे विद्या देवी को और टाइम बाउंड मैनर में दे, और बाकी भी रिहेबिलिटेशन का उनका देखे कि उनका क्या नुकसान हुआ इतने सालों में वो ज़मीन चले जाने की वजह से, उनकी अस्मिता को कोई ठेस तो नहीं पहुंची। ये सब चीज़ों का सरकार ख्याल करे। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये जजमेंट बहुत बड़ा जजमेंट है। तो ये केवल एक आम सा जजमेंट नहीं है कि उनको कंपनसेशन दे दिया, नहीं, इस जजमेंट के पीछे बहुत बड़ी चीज़ है कि देश में लैंड एक्विजिशन, भूमि अधिग्रहण कानून कैसा काम कर रहा है, कौन सा कानून है, कृषि क्षेत्र का विकास है या जो हम कहते हैं कि भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर का, इकोनॉमी का, इंडस्ट्री का विकास होना चाहिए, क्या दोनों एक दूसरे को काट तो नहीं रहे? क्या कानून पहले बड़े हद तक गरीबों के हक में था, फिर एक समय आया जैसे गरीब विरोधी हो गया और अब बड़े ज़बरदस्त किसानों के हक में चला गया और उद्योग जगत, धंधे, कारोबारों के विरोध में चला गया, तो फिर इसकी वजह से रोजगार गिर रहा है। सारी बातों पे चर्चा होनी जरूरी है, तभी सुप्रीम कोर्ट का ये निर्णय आपको समझ आएगा। अब निर्णय यहाँ पर क्या कहता है इसको समझना है हमें। निर्णय में यह कहा गया है, बहुत बड़ा शब्द इस्तेमाल किया गया है कि स्टेट, ये जो स्टेट है, ये जो राज्य है, ये एक एनक्रोचर की तरह बिहेव नहीं कर सकता। State can not behave like encroacher.
क्योंकि आप एडवर्स पोजेशन का कंसेप्ट नहीं फॉलो कर सकते। एडवर्स पोजेशन फॉलो में क्या है? घुस गए जबरन किसी के भी ठिकाने पे, कब्जा कर लिया, बारह साल रह लिए, the law of tort follow हो गया और बाकी, और फिर टाइटल ले लिया अपने नाम पे कि अब तो जमीन पे मालिकाना हम हक हक हमारा है। कहते नहीं, आप ऐसी एडवर्स पोजेशन फॉलो नहीं कर सकते, यू आर स्टेट. ये कैसे किसी की जमीन में जबरन आप घुसे, उसको पता नहीं, उसकी इलिटरेसी का आपने जम के फायदा उठाया, उसकी लॉ को ना समझने की ताकत का आपने फ़ायदा उठा लिया, कमज़ोरी का फ़ायदा आपने उठा लिया, तो ये तो नहीं हो सकता है। स्टेट ऐसा बिहेव नहीं कर सकता है कि लोगों की संपत्तियों में पहले सेंध लगाए, कब्जा करे और फिर उसे अपना बना ले, अपने नाम पे टाइटल ले ले। ये बड़ी बात कही है कि एडवर्स पोजेशन की तरह स्टेट ना करे। और उसमें साफ साफ ये कह दिया गया है कि ह्यूमन राइट्स आज की डेट में एक बहुत बड़ा दायरा बनते चले जा रहे हैं, जिन्हें हम सिविल राइट्स मान करके चल रहे हैं। कि जब आप आज की डेट में बात करते हैं तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन क्या दे रहा है किसी देश का या नहीं। सबसे पहले तो मनुष्य योनि में जन्म हुआ है, उसके बेसिस पे ही आपके जन्म से ही अधिकार शुरू हो गए हैं, नागरिक अधिकार, मौलिक अधिकार आएँगे, लेकिन सबसे बड़ी पर, प्रबल बात यहां पर यह है कि कुछ ह्यूमन राइट्स भी हैं। Fundamental Rights की बात करेंगे लेकिन ह्यूमन राइट्स भी हैं, और ह्यूमन राइट्स के दायरे में ये सारे सामाजिक अधिकार आते हैं, इनको आपको मान के चलना है। और इसमें ज़मीन का अधिकार, the right to property is a human right. आप इसे सिंपली एक लीगल राइट या कॉन्स्टिट्यूशनल राइट समझ करके एनक्रोच नहीं कर सकते, आपको एड्रेस करना होगा कि ये ह्यूमन राइट है। और ह्यूमन राइट का मतलब ज़मीन आधार है किसी के समूचे विकास का, किसी की ओवरऑल ग्रोथ का एक एक बेसिस है लैंड, क्योंकि लैंड से उसकी कल्चरल वैल्यूज जुड़ी होती हैं, लैंड से उसकी लाइवलीहुड जुड़ी होती है। लैंड एक ज़माने में लंबा क्रांतिकारी गतिविधि हुई फ्रांस में कि right to property fundamental right हो। और मैं आपको एक बात बता दूं कि ये फ्रेंच रेवोल्यूशन था जिसने Right To Property को उस समय में बिल ऑफ राइट्स में डाला, Fundamental Rights में डाला। क्यों? क्योंकि जिसके पास ज़मीन का अधिकार है उसको वोटिंग का अधिकार है, वो नागरिक कहलाता था, सिटीजन। और जब आपको ज़मीन के अधिकार से नागरिकता का अधिकार मिल रहा है, मतलब आप वोटिंग का अधिकार रख पा रहे हैं, तो अल्टीमेटली वह वोटिंग ही है जो आपको देश की सत्ता में भागीदार बनाती है, माने द राइट ऑफ फ्रेंचाइज। और ये राइट ऑफ फ्रेंचाइज ही तो है जिसके दम पर आप वोट करते हैं, और तभी तो आप कह सकते हैं कि इस देश में मेरी सभी की सभी भावनाएं अभिव्यक्त होती हैं, मेरी जितनी भी एस्पिरेशंस हैं, मेरी जो भी अभिलाषाएं हैं, मैं इस देश से देखता हूं, क्योंकि मुझे लगता है मैं यहाँ पर अपना social, economic, cultural, traditional, political growth कर पाऊंगा, क्योंकि मैं तय करता हूं कि नियम बनाने वाली सत्ता कैसे आएगी, रूलर और रिजिम कैसे इंस्टॉल किए जाएंगे, क्योंकि मुझे फ्रेंचाइज मिला है, मुझे हिस्सेदारी मिली है देश में, क्योंकि मेरे पास ज़मीन है, मैं ज़मीन का मालिकाना हक रखता हूँ। पहले ऐसे ही वोटिंग राइट मिलते थे कि आपके पास कितनी प्रॉपर्टी है, आप कितना टैक्स भरते हो, ये चीज़ें। तो ज़मीन का अधिकार एक तरह के मौलिक अधिकारों की तरह जोड़ करके देखा जाता है किसी के भी, क्योंकि Fundamental Right को फंडामेंटल क्यों कहते हैं? Because they are very fundamental for your social, cultural, economic, political growth.
इसलिए that's why they are called fundamental, बड़े मौलिक से हैं, इनके बिना तो कुछ होना ही नहीं। इसलिए माना गया कि ज़मीन बड़ी चीज़ है। और भारत में भी जब शुरुआती चुनाव होने लगे थे, बिल्कुल शुरुआती अंग्रेजों के समय में, तब कितना टैक्स आप देते हो, शहर में रहते हो, घर अपना है या रेंट पे हो, कितना रेंट भरते हो, ज़मीन के मालिक हो कि नहीं, ये अधिकार था भाई आपको सिटीजन का राइट देने का। वोटिंग के अधिकार इसलिए मिलते थे, तो ज़मीन का अधिकार तो बहुत ज़रूरी। तो ज़मीन की एक सांस्कृतिक अहमियत तो है ही है, लेकिन उसका एक राजनीतिक महत्व बहुत बड़ा है, उसकी आर्थिक महत्व बहुत बड़ा है, उसका सामाजिक महत्व बहुत बड़ा है। ये सारी चीज़ों को अगर हम देखें तो ज़मीन कोई छोटा मसला नहीं है, बड़ा ह्यूमन राइट्स का मैटर है। ऐसे में कोर्ट का ये जजमेंट आता है कि जब भी आप ज़मीन एनक्रोच अप करेंगे आज के बाद स्टेट, तो स्टेट अपनी डिस्क्रिशन से लैंड एनक्रोच नहीं कर सकता, उसे लॉ के द्वारा जो उसे अथॉरिटी दी गई है उस अथॉरिटी की पालना करते हुए ही लैंड एक्वायर करना है। मतलब कानून अगर कोई है और कानूनी प्रक्रिया अगर कोई है, उसी कानूनी प्रक्रिया के पालन करते हुए उन्हें ज़मीन का अधिग्रहण करना है, और ऐसे में अधिग्रहण करते हुए ये स्थापित करना है कि ड्यू प्रोसेस फॉलो किया गया है। ये बड़ी बात थी।
Yes sir.
आर्टिकल 31 कॉन्स्टिट्यूशन से जब भी रिपील किया गया फंडामेंटल राइट से और उसे नई शक्ल दे दी पार्ट 12 के अंदर आर्टिकल 300 ए बना करके, तब ये ड्यू प्रोसेस वाली बात छोड़ दी गई थी फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1978 में। और सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट से ये पुनः स्थापित होता है कि किसी की ज़मीन यदि आप अधिग्रहित कर रहे हैं, ऐसे में अथॉरिटी ऑफ लॉ का को तो आपको फॉलो करना है, लेकिन उस अथॉरिटी ऑफ लॉ के द्वारा जो प्रोसीजर दिया गया है ये स्थापित करना है कि वो ड्यू है। मतलब अगर आप किसी की ज़मीन अधिग्रहण कर रहे हैं तो उसे नोटिस आपने समय पे दिया कि नहीं दिया, आपने उसकी ज़मीन किस पर्पज़ के लिए अधिग्रहण की, वो पर्पज़ उसके सामने स्थापित किया कि नहीं किया, आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर था कि नहीं क्लियर था कि ये ऑब्जेक्टिव बनता है इसलिए हम ज़मीन ले रहे हैं, क्योंकि ऑब्जेक्टिव पता होना जरूरी है।
Yes sir.
ये पता होना जरूरी है कि ज़मीन पब्लिक पर्पज़ के लिए ली जा रही है, क्योंकि देश में ज़मीन पब्लिक पर्पज़ के लिए ली जा सकती है।
Yes sir.
ये यूटिलिटेरियन सोसाइटी का कंसेप्ट है कि 90 लोगों के विकास के लिए अगर 10 लोगों को अपना समर्थन देना पड़े, अपने संसाधन, रिसोर्सेज, लैंड, वेल्थ, तो फिर एक देश का निर्माण तभी होता है जब वो लोग आके आते हैं, क्योंकि 90 लोगों का नुकसान नहीं कर सकते। अगर वहाँ हॉस्पिटल बना है और यहाँ से सड़क निकलती है, मरीजों का इलाज होता है, इसके लिए जिसकी ज़मीन इस रास्ते पे आती है उसे वो फिर देनी है, इतने लोगों के विकास के लिए, समाज के लिए, सबके लिए। अगर यहाँ पर ही स्कूल बनना है तो यहाँ पे स्कूल बनेगा। ये ऐसी कहानी बताई जाती है। ये यूटिलिटेरियन कंसेप्ट है। उसी के दम पर लैंड एक्विजिशन का कानून हमारा खड़ा होता है, यूटिलिटेरियन थ्योरी पे खड़ा होता है।
Yes.
अब ऐसे में आपको बताना है किस ऑब्जेक्टिव के लिए ले रहे हैं।
वो ऑब्जेक्टिव देश के लिए कितना अनिवार्य है, आप उसको कितना कंपनसेशन दे रहे हैं और वो कंपनसेशन को कैलकुलेट करने का आपका मेथड क्या रहा, क्या वो कंपनसेशन मार्केट वैल्यू से जितना भी एक्ट में दिया है चार गुना, तीन गुना, दो गुना ज़्यादा है कि नहीं है, क्या वो पर्सन विलिंग भी है अपनी ज़मीन देने के लिए नहीं, उसका कंसेंट लिया कि नहीं लिया, क्या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने ये कंफर्म किया कि कोई और ज़मीन बची नहीं थी, उसी की लेनी पड़नी थी एट एनी कॉस्ट। ये सारी चीज़ें उसके सामने रखो, ये हुआ due process of the law. तो उसके बाद उसे पता लगेगा कि देश ने जस्टिस किया है। आई बात समझ में? तो कुल मिलाकर के अब यहाँ से फिर से वो चीज़ें खुल गई कि क्या इस डिसीजन से हर्डल्स नहीं आएंगे लैंड एक्वायर करने में, क्या विकास के जो कार्य पहले ही रुके पड़े हैं वो और नहीं रुक जाएंगे। अब ऐसे में मैंने आर्टिकल 31 का जिक्र किया, मैंने बताया कि आज Right To Property human right है लेकिन Fundamental Right नहीं है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल राइट है, तो फिर वो कभी Fundamental Right था क्या, ये मैंने बात बताई। फिर वो Fundamental Right की लिस्ट से बाहर क्यों निकाला, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर ये आज देश में कौन सा कानून एग्जिस्ट कर रहा है लैंड एक्विजिशन का, उस कानून में क्या खासियतें हैं और जो पहले कानून थे उसमें क्या खराबियां हैं, ये सारा नहीं समझेंगे तो इस, इस जजमेंट का आपको कंसेप्ट ही पता नहीं चलेगा और जो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं आप उनके उत्तर नहीं दे पाएंगे। और एक जागरूक देशवासी होने के नाते भी आप वर्गलाए जा सकते हैं जब आपको चीज़ों का ही पता नहीं, तो पता होना चाहिए। क्योंकि एक बात याद रखिएगा, पढ़े लिखे लोग आधार तो बन सकते हैं किसी भी आंदोलन का, लेकिन उस आंदोलन का समर्थन जन होता है। जब तक जनों का समर्थन नहीं मिलता वो आंदोलन कभी आंदोलन बनता ही नहीं। और जन केवल तभी सही समर्थन दे सकते हैं। देखिए लोकतंत्र में आपकी बड़ा रोल इसलिए है और आपका भी, जन केवल तभी समर्थन दे सकते हैं जब वह जन जागरूक है, और जागरूकता के लिए जागृति तो आनी जरूरी है। तो एक जागरूक जन ही जन समर्थन खड़ा करता है और उस जन समर्थन से आंदोलनों की नींव रखी जाती है और आंदोलन ही एक सरकार को पूर्णतः लोकतांत्रिक रूप देने में अपना कर्तव्यों का निर्वहन करते हैं। और तभी आप फिर कहते हैं कि हम एक लोकतांत्रिक देश में बसते हैं, यह हमारा देश है। इसलिए तेजी से घटती हुई पढ़ाई की मूल्य कीमत को समझना सीखिए कि पढ़ना क्यों जरूरी है, चीज़ें क्यों पता। मूक दर्शक बन के बैठे रहे लंबे समय तक, उसके परिणाम भुगतने पड़ रहे हैं कि जहां जैसे भी परिवर्तन हो रहे हैं सत्ताएं वो करती हैं। इसलिए फिर आज आप लोगों को आक्रोशित होना पड़ता है, इसलिए आउटबस्ट एकदम से आ रहा है और फिर आप देख सकते हैं कि कहीं कोई एवेन्यू ही नज़र नहीं आता कि कैसे अपनी अभिव्यक्ति करनी है। अगर ये लंबे समय से ऑर्गेनिकली चल रहा होता तो ऐसा ना होता। एक लंबी पीढ़ी ने पिछले पंद्रह सालों के अंदर, बीस सालों के अंदर खुद को इन राजनीतिक और इन सारी राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक मुद्दों से खुद को अलग कर दिया और टेक्निकल एजुकेशन और इन चीज़ों को हमने पूरी तरह से फोकस किया और आज वही पीढ़ी उन बनी नीतियों से सफ़र कर रही है। समझ में नहीं आता कि सहारा कौन बनेगा। समझ आई? ये एक सिस्टमेटिक टैक्टिस रही पूरे अलग अलग सत्ताधारियों के तहत कि कैसे देश की आवाम को एक बड़ी हस्ती ने कहा था, अगर आप ये चाहते हो कि तख्ते पलट हों तो केवल लोगों को पढ़ा दिया जाए, यही बहुत है, सत्ता खुद सुधर जाएगी। आई बात समझ में? केवल शिक्षित कर दो बस, और इसलिए शिक्षा बड़ी बात है। चलिए अब हम बारी बारी समझते हैं कि पीछे से इतिहास क्या चला आता है। उसके लिए हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे सबसे पहले का एक्ट, लैंड एक्विजिशन का पहला act, that is land acquisition act L A A 1894। ये डिस्कस करना बहुत जरूरी है और इसमें मैं कुछ वर्ड्स यूज कर रहा हूँ जो आज भी एज it is और पहले से ज़्यादा स्ट्रांग होकर यूज हो रहे हैं। एमिनेंट डोमेन और पब्लिक पर्पस, ये सारे सेक्शन मैं आपके सामने मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि हर रोज़ जब आप एक्ट पढ़ते हैं आज के, उनमें बार बार जिक्र नहीं का है, आपको पता नहीं लगता कौन सा सेक्शन बोला जा रहा है और क्या हो रहा है। और अगर क्या आज 2013 का जो कानून है उसमें कितना दम है ये नहीं पता लगेगा अगर अठारह सौ चौरानवे नहीं पढ़ा। क्यों? अठारह सौ चौरानवे के कानून के बाद दूसरा ही ये 2013 का कानून है, इन बिटवीन कुछ भी नहीं है। हम सीधे उस कानून से इस कानून तक आए हैं। समझना होगा देश ने क्या सफ़र किया इतने लंबे समय तक, और फिर सुप्रीम कोर्ट का निर्णय भी समझ आएगा कि 1967 में देश में right to property fundamental right था, इसलिए तो वो महिला सीधे सुप्रीम कोर्ट जा पहुंची, वरना अगर ये Fundamental Right ना होता तो उसके पास ये अपॉर्चुनिटी नहीं होती कि वो रिट पिटीशन फाइल करे। लेकिन उसने रिट पिटीशन का इस्तेमाल करके सीधे सुप्रीम कोर्ट का अप्रोच किया, उसे किसी ने सही सलाह दे दी, क्योंकि एक शक्ति का फर्क है। जब आर्टिकल 32 के तहत आप सुप्रीम कोर्ट की रिट पिटीशन की शक्ति को पढ़ते हैं, जिसे हम कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज कहते हैं, इसी तरह आर्टिकल 226 की हाई कोर्ट की भी रिट पिटीशन की शक्ति है, लेकिन हाई कोर्ट इस मामले में थोड़ा अधिक शक्ति रख रहा है। वो कैसे? आर्टिकल 226 के तहत रिट पिटीशन का भी प्रावधान है, यानी कि अगर कोई Fundamental Right एनक्रोच हुआ है तो भी रिट लग सकती है, अगर कोई लीगल राइट, कोई लीगल राइट, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल राइट एनक्रोच हुआ है तब भी सीधे आप हाई कोर्ट जा सकते हैं। तो हाई कोर्ट को अप्रोच करने की आपके पास वहां पर सीधी ताकत है। अगर आपको लगता है स्टेट ने, स्टेट रिट पिटीशन स्टेट के अगेंस्ट यूज होता है, इंडिविजुअल के नहीं, प्राइवेट के नहीं। अगर आपको लगता है स्टेट ने आपका Fundamental Right या कॉन्स्टिट्यूशनल राइट एनक्रोच किया, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट मतलब लीगल राइट एनक्रोच किया है, तो आप हाई कोर्ट सीधे जा सकते हो। आपको निचली अदालतों से होते हुए हाई कोर्ट अपील के माध्यम से जाने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा अगर आप सुप्रीम कोर्ट जाना चाहते हैं तो फिर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट इन्फ्रिंज नहीं होना चाहिए, सीधा Fundamental Right इन्फ्रिंज होना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल 32 सिर्फ Fundamental Right तक है, हाई कोर्ट का आर्टिकल 226 वो fundamental right plus constitutional rights, दोनों राइट्स में वो प्रिवेल करता है। तो वो महिला पहले हाई कोर्ट गई क्योंकि वो नज़दीक था, लेकिन जब उसने नहीं सुना, हाई कोर्ट ने कहा कि भाई आप सिविल सूट फ़ाइल कर दो, सिविल कोर्ट में चले जाओ, मतलब निचली अदालत में चले जाओ। तो फिर उसको सलाह दे दी होगी किसी ने कि भाई जब आपकी ज़मीन ली गई ना तब Fundamental Right था ये Right To Property, आप सीधे जा सकते हो सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट वो आई और सुप्रीम कोर्ट ने उनको राहत दी है।
Yes sir.
Supreme court ने यहाँ पर इस्तेमाल किया है आर्टिकल 142 की शक्ति का, और ये आर्टिकल 142 की शक्ति बहुत बड़ी शक्ति है, मैं बताऊंगा। इसका इस्तेमाल राम जन्मभूमि के मामले में भी हुआ है अभी अभी, और इस पर भी कंट्रोवर्सी है कि आर्टिकल 142 एकदम से ही सुप्रीम कोर्ट को संसद से और सभी नियमों से ऊपर तो नहीं कर देता है, क्योंकि आर्टिकल 142 है जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने ताजमहल पे मामले पे डिसीजन दिया कि ताजमहल पीला हो रहा है, फैक्ट्री बंद करो।
Yes sir.
ये सुप्रीम कोर्ट है जिसने आर्टिकल 142 का इस्तेमाल करते हुए यूनियन कार्बाइड मामले में भोपाल ट्रेजेडी जो हुई थी उसमें केंद्र सरकार को निर्देश दिए कि 470 मिलियन डॉलर का मुआवजा इशू करो, और मैं कह रहा हूं कि अगर आवश्यकता पड़ी तो पार्लियामेंट के नियमों को मैं ओवरराइड कर सकता हूं अंडर आर्टिकल 142। ये सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा है कि यूनियन कार्बाइड मामले में। ये सुप्रीम कोर्ट है जिसने अभी अभी निर्मोही अखाड़े को जगह दे दी और केंद्र सरकार को यह आदेश दिया कि जो तीन महीने की के अंदर अंदर आप कमेटी फॉर्म करेंगे जो राम मंदिर का निर्माण देखेगी, उसमें मैं कह रहा हूं कि निर्मोही अखाड़े का मेंबर भी रिप्रेजेंट रहेगा। मतलब आर्टिकल 142 सुप्रीम कोर्ट को बहुत शक्ति देता है, वो सीधे सीधे आदेश। ये आर्टिकल 142 था जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश का लोकायुक्त अपनी इच्छा से नियुक्त कर दिया। पुराने लोकायुक्त का समय पूरा हो गया था, बिहार उत्तर प्रदेश सरकार नया लोकायुक्त अपॉइंट नहीं कर रही थी, पुराने को ही कंटिन्यू कराई जा रही थी, डिस्प्यूट चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी इच्छा से पुराना बर्खास्त करके नया लगा दिया। या आर्टिकल 142 ही है। आई बात समझ में? इसका भी महत्व आपको बताऊंगा। ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आ जाता है article 142 is infringement on the democratic parliamentarian system, तो फिर पता होना चाहिए कि क्या है क्या नहीं है। और एमसीक्यू सीधे ऐसे ही आएंगे, फिर आप कहेंगे सर आर्टिकल 142 पूछा था, आप सारे करें, 395 पूरा याद करें। ऐसा नहीं, इतने दिनों से इतने आर्टिकल बता रहा हूँ, उनको करो, शक्तियों को समझो। आर्टिकल 256, आर्टिकल 365, आर्टिकल 356, आर्टिकल 257, इनको समझो बस और ये चीज़ों को अंडरस्टैंड करो। यही आर्टिकल आएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं लैंड एक्विजिशन एक्ट 1894 से। देखिए लैंड एक्विजिशन एक्ट 1894 क्या बतलाता है, यहाँ से कहानी शुरू करते हैं। किन के समय में आया ये कानून? ब्रिटिशर्स। अब ये बात तो तय थी कि अंग्रेज जब भारत आए हैं उनका मेन इंटरेस्ट यहाँ से कमर्शियल गेन करना था, क्योंकि इंडिया उनके लिए कॉलोनी थी, ये पहली चीज़। लेकिन दूसरी चीज़ एक ये भी माननी पड़ेगी आपको कि इंडिया लेवल पर सिस्टमेटिक वे में एक फॉर्मली एस्टेब्लिश्ड गवर्नमेंट के थ्रू लैंड एक्वायर करने की प्रक्रिया भी पहली बार अंग्रेजों के समय में शुरू हुई, क्योंकि देखिए उसके पहले तो रियासतें हैं, और रियासतों में इस तरह का फॉर्मली इस्टेब्लिश्ड गवर्नमेंट सिस्टम था नहीं। वहाँ पर तो रूलर की डिस्क्रिशन थी कि कौन सा लैंड उसे लेना है या कौन सा नहीं है। लेकिन ये ब्रिटिशर्स के समय में शुरू हुआ। ब्रिटिशर्स ने भी इनकी वायलेशंस बहुत की हैं, ऐसा नहीं है आज हम उस दिशा में नहीं जा रहे हैं, लेकिन इसकी शुरुआत 1823 ऑनवर्ड्स ही हो चुकी थी, जब बंगाल रेजोल्यूशन ला करके आया गया, सड़कें, कनाल और हाउसिंग टाउनशिप्स बनाने के लिए ज़मीन एक्वायर की जा सके ऐसा माना गया। तो बंगाल, फिर बंगाल के अंदर कलकत्ता तक भी ये गया, क्योंकि फोर्ट विलियम पहले इसमें कवर नहीं होता था। फिर बॉम्बे के लिए लाया गया, फिर मद्रास के लिए लाया गया, क्योंकि शहर बसाने थे उन्हें, नई टाउन प्लानिंग्स करनी थी। 1850 के बाद तो ये बहुत स्पीड अप किया गया, क्योंकि रेलवे लाइन बिछानी थी और उसके लिए बहुत सारी जगह उन्हें चाहिए थी, और मालिकाना हक जिन लोगों को उन्होंने खुद ही दिया था उन लोगों से वो ज़मीन लेनी थी। ठीक है जी। तो ऐसे में फाइनली 1894 का एक्ट निकल करके आता है ब्रिटिशर्स के समय में, तो ये कॉलोनियल एक्ट ऐसा माना जाता है। इसके तहत दो चीज़ें अब आपको समझनी है, वो क्या, चाहे आप कितना भी सिस्टमेटिक सिस्टम लेकर के आ जाएँ और ये कहें कि भाई एक फॉर्मली इस्टेब्लिश्ड गवर्नमेंट है हमारी और नियमों से ही आपकी ज़मीन को हम लेंगे, लेकिन यहाँ पर एक बात देखिए कि ज़मीन ली जाती है, ज़मीन किसी की ले लेना एक्विजिशन है, ये परचेज नहीं है।
Yes sir.
जब आप ज़मीन खरीदते हैं तो उसमें नेगोशिएशंस होती हैं, उसमें डिस्कशंस होती हैं, और जब जब हम ज़मीन एक्वायर कर रहे हैं तो एक्वायर होगा ये तो तय ही है, किसी की ज़मीन अधिग्रहण होगी ये तय है।
Yes. Yes.
अब उसमें आप कितना बेटर उसे दे सकते हैं वो फिर आपके ऊपर डिपेंड कर जाता है। मतलब यहाँ पर बार्गेनिंग सिस्टम, कलेक्टिव बार्गेनिंग जिसे कहते हैं, वो कहीं ना कहीं मिस हो जाती है। आई बात समझ में?
Yes sir.
अगर आप एक स्कूल बनाने के लिए मेरी ज़मीन चाहते हैं, ज़मीनें बिकती हैं रोज़, तो उसके लिए तो आप आएँगे और मैं आऊँगा।
Yes.
मैं ज़मीन बेचना चाहता हूँ कि नहीं वो मेरी मर्ज़ी, आप सही दाम मुझे दे रहे हैं कि नहीं दे रहे मैं तय करूँगा, और अगर वो शर्तें बन रही हैं तो मैं आपको ज़मीन दे दूँगा।
Yes.
ये तो हो गया एक अलग प्रोसीजर जो रोज रोज़ चलता है, जिसे हम sale and purchase of the land कहते हैं, प्रॉपर्टी कहते हैं। लेकिन एक है एक्विजिशन का कंसेप्ट, ये है अलग चीज़। और एक्विजिशन के लिए ये कानून 1894 का आता है। इसमें दो चीज़ें देखिए कि जितनी भी फॉर्मली इस्टेब्लिश्ड गवर्नमेंट ये प्रोसीजर फॉलो कर रही है, फिर भी एमिनेंट डोमेन कंसेप्ट एग्जिस्ट कर रहा था और आज भी है। एमिनेंट डोमेन कंसेप्ट का मतलब यहाँ पर क्या है कि एट the end जितने भी लैंड एग्जिस्ट करता है उसका एट the end honour जो है, जिसके पास उसका राइट है, वो रूलर ही है।
वो मालिक वही है। It is the eminent domain कि एमिनेंट डोमेन जो है वो हमारा ही है। इसलिए तो एक्विजिशन होता है। अगर आप अपना मालिकाना हक रखते ही नहीं उस ज़मीन पे तो एक्विजिशन भी कैसे कर सकते हैं? इसलिए आप उस ज़मीन को एक्वायर कर रहे हैं हाँ क्योंकि वहाँ पर कोई ऑक्यूपेंट है, उस ज़मीन को कोई ऑक्यूपाई कर रहा है तो आप उसको एक वेलफेयर स्टेट के तौर पर कितना शेयर दे रहे हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये उस समय का कानून है। एमिनेंट डोमेन का कंसेप्ट अगर मैं निकाल दूँ तो फिर आप ज़मीन किस ग्राउंड पे एक्वायर कर रहे हो किसी की? फिर तो ये बदमाशी है। फिर तो ये एक फॉर्मल सिस्टम और एस्टेब्लिश्ड फॉर्मल प्रोसीजर है ही नहीं। लेकिन कहीं ना कहीं ये ग्राउंड बन रही है कि ठीक है एट द एंड जब भी पब्लिक पर्पस की बात आएगी, जब भी अर्जेंट सिचुएशंस बनेगी तो फिर ज़मीन के फाइनल मालिक, फाइनल अधिकार तो at the dispense of whole land is with us, वो हमारे साथ ही है। तो आपको यहाँ से जाना ही है। अब आपको यहाँ से भेजने के लिए हम आपको कितना दे रहे हैं, ये डिग्री तय करती है कि कितनी लोकतांत्रिक सरकार है और कितनी अलोकतांत्रिक। So it is a quantum of compensation, it is the way of dealing with the occupants, it is the process of their consent, it is the process of their rehabilitation, it is the process of their resettlement कि आपने उनका कितना रीसेटलमेंट किया, कैसे रिहेबिलिटेट किया, उनके लाइवलीहुड का कितना ध्यान रखा, कल्चर का, एथनिक बॉन्ड का कितना ध्यान रखा, कंसेंट लिया कि नहीं, कॉम्पनसेशन कितना दिया कि नहीं, ये बात।